राजधानी दिल्ली में जब से आपकी सरकार आई है तब से ये अपने नए कार्यों और योजनाओं को लेकर चर्चा में रहती है अब एक बार फिर से आमादी पार्टी के एक विधायक में कुछ ऐसा काम किया है जिसे देश भर में पहला अस्थान प्राप्त हुआ है नरसल अब दिल्ली के 70 विधायकों में से एक विधायक का कार्याल है ऐसा भी है जिसे ISO प्रावानपत्र मिला है ISO प्रावानपत्र पाने वाला या देश का पहला विधायक कार्याल है इस कार्याला के सुरवाद 23 जुलाई को दिली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजवाल ने किया है जहां उन्होंने एक आयोजित कारेकरम में तिमारपूर विधायक दिली पांडे को या आयसो का प्रमानपत्र सौपा है कारेकरम के बाद सियम केजवाल ने कहा कि लोगों का जनसंपर्क आफिस बनाया है अगर किसी को भी किसी भी तरह की समस्या होती है तो वो यहां आ सकता है इस आफिस की खासियत यह है वैसे तो हर विधायक पूरे देश के अंदर अपनी विधानसभा में एक आफिस बनाता ही है यहां के खासियत यह है कि इन्होंने जो internal systems बनाए हैं, कि कोई भी अपनी समस्या लेकिर काएगा, तो उसको कैसे deal किया जाएगा? उसके process क्या होंगे? उसको कौन deal करेगा? फिर वो क्या करेगा? फिर उसके बाद क्या होगा? फिर उस समस्या को कैसे deal किया जाएगा यह सारे procedure यह सारे process इन्होंने अच्छे से document किया है और उनको अच्छे से लागू किया है इसको ISO वाले जो है study करके गए एक्जामिन करके गए और इनको ISO 9000 सर्टिफिकेट मिला है इनके दफ्तर को पूरे भारत वर्ष में शायद ये पहला और अकेला MLA ओफिस है जिसको ISO 9000 सर्टिफिकेट मिला है तो मैं दिलिप पांडे जी को बहुत बहुत बदाई देता हूँ और हम भी देखेंगे सबसे बड़ा सर्टिफिकेट तो जनता का सर्टिफिकेट है ISO से भी बड़ा सर्टिफिकेट तो अगर जनता इससे बहुत खुश होती है और ये सकस्वल होता है तो फिर हम इसको पूरी दिली में बाकी विधायकों के साथ भी लागू करेंगे वोई अपने कारेयलों को ISO 9001-2015 पर्मानपत मिलने के बाद विधायक दिली पांडे ने कहा कि अब जनता के कामों में कोई रुकावट नहीं आएगी छेतर के लोग जब चाहे मेरे दफ्तर आकर अपनी सिकायत कर सकते हैं और दफ्तर के अधिकारियों से सलाह ले सकते हैं कभी किसी ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया होगा मैं जनता यहां आती अपनी समस्याओं को लेकर उनके अनभवों को और दुरूस्ट और बहतर कैसे किया जाए हमने इस बात पर ध्यान दिया और हमने शुरू किया अपने इंटरनल प्रोसेस को डिफाइन करना फिर कर दिया इस डॉकुमेंटेशन के प्रोसेस के डिफाइन होने और डॉकुमेंट होने के बाल किसी भी तरह को कई कई फ्यूजन नहीं रहा और ऐसा करने के लिए हमने जो एक संस्ता है इंटरनेशनल और इसने फोस्टनेशन हमने उनकी द्वारा तयार किये गए इंतरास्ट कर दिया लेहाजा यह दुद्धायक कर्याले है यह प्रमानपत्र दुनिया कर्यास है अगर यह सफल होता है तो इस तरह के और भी कर्याले खोले जाएंगे वही आपको बता दें कि यह प्रमानपत्र तिमारपुर विधायक कर्याले को तीन साल के लिए दिया गया है यह प्रमानपत्र दुनिया का सबसे मानिता प्राप्त गुर्मत्ता प्रवंधन प्रनाली का मानक है इसे साथ गुर्मत्ता प्रवंधन प्रनाली पर तैक किया जा इस प्रवान पत्र का उद्देश संगठनों को अपने ग्राहकों और अन्न हितधारकों की जरुरत को भी अधिक प्रभावी धंग से पूरा करने में मदद करना है। बिरो डिपोर्ट दिल्ली तक